नमस्कार सुवागत है आपका इडिया न्यूस के डिजिटल प्लेटफॉर्म इडिया न्यूस नेशनल पे और आपके साथ मैं हूं गौरवत नहीं साल का पहला दिन और दो बड़े हादसें क्या कहता है साल 2022 अगर हादसों का देखा जाए तो पहला हादसा आज सुभा रात को दो या तीन बजे के बीच हुआ वैशनो देवी में कट्रा में और उसके बाद दूसरे हादसी खबर आ रही है और ये भी एक बड़े हादसे के तौर पर देखा जा रहा है हरियाणा के बीवाणी में खरनन शेतर में हादसा हुआ है और जहां से खरनन किया जाता है वहाँ पहार दरग गया है जिसके बाद वहाँ 20 लोगों के दबे होनी खबर है और फिलहाल वहां से तीन लोग निकाली गए हैं और तीन में से एक के मार जाने की पुस्टी भी हो चुकी है तो खनन शेतर में बड़ा हाथसा भीवानी के ये हम आपको एक बड़ी अपडेट दिखा रहे हैं बड़ा हाथसा हुआ है हरियाणा के भीवानी शेतरे में आपको बना दे कि दो महीने पहले खनन पर यहां जिस साइट पर ये खनन हुआ है और ये हाथसा हुआ है वहां दो महीने पहले ही पूरी तरीके से खनन पर लोग लगा दी गई थी लेकिन गुरुवार को ही क्वनन को दुबारे चालू किया गया और जैसे ही गुरुवार को चालू किया गया और आज ही ये बड़ा हादसा मापर हो जाता है तो देखिए कितना रिस्की एक बड़ी खबर आपके तौर पर आप देख सकते हैं कि खनन को पहले रोग लगाया गया और जैसी शुरू किया गया यारी साइट पर कुछ ना कुछ ऐसा था जिसके चलते वहां रोग लगा दी गई थी लेकिन रोग जैसी कुलती है कि हाथसा ह होता है और शुरूत होती है साल की एक बड़े हाथसे से तो हरियाना के भीवानी के खबर है और किर्शी मंतरी का ये कहना है मिस्टर दलाल का कि अभी बहुत सारे लोग दबे हैं और इसमें बड़ा जानमाल का नुक्सान हो सकता है क्योंकि जिस तरीके से लोग दबे हैं अ ज्यादा लोगों की जाने मारे जाने की ख़बर मिल सकती है आपको तो आपको हम बता दे की जैसे जैसे दिन चड़ेगा रेस्क्यू फिलहाल जाली कर दिया गया है और रेस्क्यू की जो भी फुटेश सामने आएगी जो तस्वीरे सामने आएगी इसके लावा जो भी अपड करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को दमाना ना भूलें टाकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे देश और दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए देखते रहिए इंडिया निउस नैशनल